नमस्कार किसान साथियों, मैं देवेंद्र सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel only farming में। साथियों, जैसा कि हमने पहले बात करी थी कि हम बहुत जल्द आपके लिए सोयाबीन की खेती के ऊपर एक पूरा कंप्लीट वीडियो लेकर के आने वाले हैं। कृषि वैज्ञानिक हमारे साथ होंगे। तो साथियों, आज हमारे साथ है हमारे केवी के नीमच से डॉक्टर श्याम सिंह जी सारंगदेवत। आपका बहुत बहुत स्वागत।
नमस्ते।
सबसे पहले मैं चाहूँगा कि आप एक बार अपना इंट्रोडक्शन आप दे देवा।
मैं डॉक्टर श्याम सिंह सारंगदेवोत कृषि विज्ञान केंद्र नीमच में पौध संरक्षण वैज्ञानिक के पद पर कार्यरत हूँ और हमारा जो विशेष जो काम रहता है वो किसानों को तकनीकी मार्गदर्शन देना। तो किसान भाइयों को आज अपन soyabean ki kheti के ऊपर विस्तार से अपन बात करेंगे, चर्चा करेंगे और किसानों की जो भी जो समस्याएं रहती है उसको पूरा का पूरा अपन कवर करने की कोशिश करेंगे।
soयाबीन की खेती करने के लिए सबसे पहले किसान भाइयों को क्या करना चाहिए?
सर्वप्रथम किसान भाइयों को खेत का जो चयन है, क्योंकि अपन मैक्सिमम एरिया में सोयाबीन लगा रहे हैं तो खेत में थोड़ा सा किसान भाई ध्यान रखें कि ऐसे खेत का चयन करें जहां पर जल निकास की उचित व्यवस्था हो। जिस खेत में पानी भर जाता है वहां पर soयाबीन ki kheti करना असंभव है। वहाँ पर खेती में अगर, अगर अपन उसमें सोयाबीन लगा देंगे तो अपन को नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। तो किसान भाई ध्यान रखें कि खेत का चयन कर रहे हैं तो वहाँ पर जल निकास की उचित व्यवस्था उस खेत में हो, उसका अपन चयन करें। दूसरी बात, मुख्य बात आती है कि अभी समय है, किसान भाई चाहें तो अपना मिट्टी का परीक्षण जो है वो करवा सकते हैं। भारत सरकार का मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना जो चल रही है उसके तहत जो है निःशुल्क इसकी जांच करके किसानों को उपलब्ध कराई जाती है और उसके आधार पर जिसको बोलते हैं सोइल टेस्टिंग वैल्यू बेस्ड अगर Fertilizer का उपयोग किसान करता है तो निश्चित तौर पर उसकी लागत भी कम होगी और उत्पादन में इजाफा होगा। करके जांच कराने के आधार पर जो कार्ड आता है उसके आधार पर ही इसमें खादों का अपन मात्रा का प्रयोग करेंगे तो निश्चित तौर पर उत्पादन में इजाफा होगा। दूसरी अगर बात करते हैं कि उसमें किसान भाई और क्या ध्यान रखें तो किसान भाइयों को तीन वर्ष में एक बार गहरी जुताई किसान भाई को ये है, एक तो मिट्टी में जल धारण क्षमता बढ़ जाती है, दूसरा जो बहुवर्षीय खरपतवार है उसके नियंत्रण में आपको सहायता मिलती है, तीसरा जो कीट और व्याधि हैं उसके कोई अवस्था अगर ज़मीन में पड़ी हुई है तो वो जैसे बाहर आ जाएगी और वो सूर्य की किरणों के द्वारा वो समाप्त हो जाएगी।
फ़ायदे हैं वो अवश्य करनी चाहिए।
तो इस प्रकार इसके भाइयों को तीन वर्ष में एक बार इसको अवश्य करना चाहिए।
किसान बहुत सारे
इसके बाद में अगर अब उसने ऐसा किया है गत साल तो वो दो तीन बार कल्टीवेटर चला करके और पाटा लगा करके खेत को तैयार करके जो अंतिम जुताई कर और खेत को तैयार रखना चाहिए। जब तक अच्छी बरसात ना हो जाए तब तक किसान को बुआई नहीं करनी चाहिए। soyabean ki kheti जो है बारह सौ तेरह सौ एम एम तक सफलतापूर्वक की जा सकती है, परंतु इससे ज़्यादा बरसात होने पर जो इसकी खेती जो है प्रभावित होती है। परंतु किसान भाइयों से मेरा आग्रह है कि जो सोयाबीन का बीज अगर अपने पास में है तो उसको अच्छी तरह से ग्रेडिंग कर लें और उस बीज को निकाल करके उसमें अंकुरण परीक्षण करने के बाद में अंकुरण एक बार जांच लें और जांचने के बाद उसकी बुआई करें। क्या कम से कम उसमें सत्तर प्रतिशत जो है जर्मिनेशन या अंकुरण की क्षमता उसमें होनी चाहिए।
अगर ऐसा नहीं हो रहा है तो वो किसान भाई अपनी बीज की मात्रा को बढ़ा करके भी बुआई कर सकता है। और यदि समिति के माध्यम से, विभाग के माध्यम से या बीज निगम के माध्यम से अगर बीज उपलब्ध होता है तो किसान भाइयों को वहाँ से बीज ला करके बोने का जो है प्रयोग में लाना चाहिए। इसके अलावा जब बात करते हैं कि कितनी मात्रा में बीज डालें, जैसा मैंने बताया कि अंकुरण प्रतिशत सत्तर प्रतिशत है, तो जो अनुशंसित मात्राएँ हैं जैसे सत्तर से अस्सी किलोग्राम प्रति हेक्टेयर वो बीज अपन को काम में लेना है। उसके साथ में इस बार विशेष ध्यान जो रखना है वो ये रखना है कि आप बीज को उपचारित करना ना भूलें। और बीज उपचारित करने के लिए बाज़ार में बहुत सारी दवाएं उपलब्ध हैं, परंतु कार्बोक्सिन प्लस साइरम नाम की जो दवा है उसकी ढाई ग्राम मात्रा प्रति किलो बीज के हिसाब से आप उपचारित करें। इसके साथ ही साथ में यदि जहाँ पर पीलिया रोग की समस्या है, जहाँ पर वायरस आता है या पीला मोजक जिसको बोलते हैं उसकी समस्या है, वहाँ किसान भाई कीटनाशक का भी प्रयोग कर सकते हैं, जिसमें थायोमेथोक्साम तीस एफ एस करके जो दवा आती है उससे भी बीजोपचार करके किसान भाई बुआई करें ताकि उससे निजात उससे पा सकें। उसके बाद में जो कल्चर्स उपलब्ध हैं, जिसमें राइजोबियम कल्चर है, पीएसबी कल्चर है, इसका भी किसान भाइयों को उपयोग करना चाहिए। साथ में अंकुरण क्षमता है बीज की वो भी बढ़ जाएगी और आपको अच्छा फ़ायदा उससे मिलने वाला है। तो राइजोबियम कल्चर्स का इस्तेमाल कितना करें, इसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर पहली बार अगर उस खेत में अपन राइजोबियम कल्चर या पीएसबी कल्चर का इस्तेमाल कर रहे हैं, किलो बीज के या पाँच दस एम एल प्रति, आजकल लिक्विड में भी उपलब्ध है, तो दस मिलीलीटर मात्रा प्रति किलो बीज के हिसाब से आप प्रत्येक का उपयोग कर सकते हैं। यदि आपने पहले उस खेत में उपयोग किया है तो आप पाँच मिलीलीटर से भी काम चला सकते हैं प्रति किलो बीज। तो सबसे पहले अपन को फफूंदनाशक का प्रयोग करना है और फिर उसके बाद में कल्चर्स का इस्तेमाल करना है। और कीटनाशक का भी अपन इस्तेमाल कर रहे हैं, पहले फंजीसाइड लें, फिर इंसेक्टिसाइड लें और उसके बाद में कल्चर्स का इस्तेमाल करके आप बुआई करें। इनका इस्तेमाल जो कर रहे हो वो बुआई के तुरंत पहले ही करें। रही बात खादों की, खादों मैंने बताया कि मिट्टी परीक्षण आपने करवा रखा है तो उसके आधार पर अपन खादों का इस्तेमाल, अनुसंधान की अनुशंसाएं उपलब्ध है, आधार पर आप खादों का इस्तेमाल करें। जैसे अपन सोयाबीन की बात कर रहे हैं तो 25 किलोग्राम नाइट्रोजन, 60 किलोग्राम फास्फोरस और 40 किलोग्राम जो है पोटास और 20 किलोग्राम सल्फर प्रति हेक्टेयर का इस्तेमाल किसान भाइयों को करना चाहिए। अगर अपन इसके उर्वरकों की बात करें कि कितना उर्वरक लगेगा, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो विकल्प नंबर एक जिसमें सिंगल सुपर फास्फेट का प्रयोग किसान करना चाहता है तो उसमें लगभग 500 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर का इस्तेमाल उसको करना होगा। और क्योंकि इसमें फास्फोरस की पूर्ति हो रही है, सल्फर की पूर्ति हो रही है, कैल्शियम की पूर्ति हो रही है, परंतु नाइट्रोजन की पूर्ति नहीं हो रही है। तो ऐसी कंडीशन में किसान भाई जब बुआई कर रहा है उस समय उसको बारह पंद्रह किलो, बारह से पंद्रह किलो प्रति बीघा या अपन कह सकते हैं पचास से साठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से आपको यूरिया का भी प्रयोग करना होगा। साथ ही साथ में हम पोटास की बात करें, क्योंकि इसमें पोटास की भी पूर्ति नहीं होगी तो उस कंडीशन में आपको पोटास भी अलग से डालना है और वो भी लगभग आपको दस से बारह किलोग्राम प्रति बीघा या पचास से साठ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से इस्तेमाल आप कर सकते हैं। वैसे मिट्टी जांच के आधार पर करेंगे तो सबसे बेस्ट रिजल्ट उसके मिलेंगे, परंतु ये अनुशंसाओं के आधार पर मैंने बताया, इसका आप इस्तेमाल करके आप इसका उपयोग कर सकते हैं। यदि आपने इस विकल्प का उपयोग नहीं किया तो अपन दूसरा विकल्प लेंगे, उसमें आप डीएपी का प्रयोग करते हैं, जिसमें अट्ठारह छियालीस जिसको आप बोलते हैं। इसका प्रयोग करेंगे तो आपको लगभग 130 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर डीएपी का प्रयोग करना होगा। म्यूरेट ऑफ पोटास का प्रयोग आपको अलग से करना होगा, जो मैंने आपको मात्रा बताई है 50 से 60 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, और उसमें सल्फर की मात्रा का भी आपको अलग से इस्तेमाल करना होगा, जो मैंने बताया 20 से 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। तो इस प्रकार से अपन इस दूसरा विकल्प का भी उपयोग अपन कर सकते हैं। और तीसरा विकल्प भी अपने पास में उपलब्ध है, उसमें है बारह बत्तीस सोलह, और इसकी अगर मात्रा का अपन इस्तेमाल अगर करते हैं तो लगभग 200 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से आपको इसका इस्तेमाल आपको करना होगा, और इसमें भी सल्फर की पूर्ति आपको अलग से करनी होगी। तो किसान भाइयों, सिंगल सुपर फास्फेट का इस्तेमाल अगर कर रहे हैं तो आप बुआई के 10 से 15 दिन पहले इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, परंतु जो अन्य खाद हैं वो उसके बुआई के समय ही आप इस्तेमाल करेंगे। अगर डबल जो पेटी वाली यानी सीड कम Fertilizer ड्रिल आती है उसके माध्यम से आप खाद का इस्तेमाल करके बुआई करेंगे, निश्चित तौर पर आपको अच्छा उत्पादन मिलेगा। किसान भाइयों, प्रत्येक फसल के लिए गोबर की खाद की आवश्यकता होती है। ये ऐसा नहीं है कि केवल अफीम और लहसुन का जो खेत आपने डिसाइड कर रखा है उसी जगह अपन गोबर की खाद डालें। कोशिश करें कि बहुत सी बार किसान भाई प्रश्न करते हैं, साहब हमारे पास इतने पशु नहीं है कि हम पूरे खेतों में हम इसका इस्तेमाल कर लें। परंतु मेरा किसान भाइयों से आग्रह है कि अच्छा किसान वही है जो प्रत्येक खेत में गोबर की खाद को पहुँचाने का टारगेट ले रखा हो या उसके मन में इच्छा है कि मैं प्रत्येक खेत में इस गोबर की खाद को पहुँचाऊँ। ऐसे करने से क्या होगा कि सभी खेतों की उत्पादन क्षमता में वृद्धि होगी, और ज़्यादा मात्रा उपलब्ध नहीं है तो आप उसको अल्टरनेट या रोटेशन के आधार पर तीसरे साल उस खेत में गोबर की खाद को अवश्य पहुंचाएं ताकि आपके उत्पादन में इजाफा होगा।
तो किसान साथियों, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अधिक से अधिक किसान भाइयों तक पहुंचाएं कि ताकि वो भी इसकी पैदावार ज़्यादा से ज़्यादा ले सके और इसका अधिक से अधिक मुनाफा हमारे किसान भाइयों को। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।